Assalamu alaikum students, this is your physics class. We are studying unit 5 nowadays. So इस चैप्टर का नाम है ग्रेविटेशन। आपने इसमें अब तक फोर्स ऑफ ग्रेविटेशन पढ़ा, आपको इसमें मैंने लॉ ऑफ ग्रेविटेशन बताया कि किस तरह वो दो बॉडीज़ के लिए वैलिड है। फिर हमने लॉ ऑफ ग्रेविटेशन और Newton's third law of motion की आपस में अकॉर्डेंस पढ़ी। उसके बाद हमने ग्रेविटेशनल फील्ड को डिस्कस किया। फिर इसके बाद हमने मास ऑफ अर्थ और variation of g with altitude को डिस्कस किया था। लास्ट हमारा टॉपिक था आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स का। तो हमने तकरीबन इसके सारे मेन टॉपिक्स कवर कर लिए हैं। अब आपके रह गए short questions and numericals from the exercise. तो हम आज Numericals से स्टार्ट लेंगे। इसके लिए आपको सिर्फ एक दफ़ा याद करा दूं कि आपने को लॉ ऑफ ग्रेविटेशन और ग्रेविटी विद ऑल्टीट्यूड इन सारी की जो मेन आपके फार्मूलाज हैं वो आपके जहन में होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो let's start class with the problems and will start with problem number 1. So, बच्चों, problem number 5.1 states that find the gravitational force of attraction between two spheres, each of mass 1000 kilogram. The distance between the center of the sphere is 0.5 meter. आपको बिल्कुल उसी तरीके से जैसे पहले आप गिवन डाटा लिखते हैं उसी तरीके से आप इसमें से पहले डाटा जनरेट करेंगे। डाटा निकालने के लिए आपको बता रहे हैं कि दो स्फीयर्स हैं, उनकी आपने gravitational force of attraction find करनी है। दोनों का ईच का मास यानी दोनों के मैसेस 1000 किलोग्राम्स हैं और उनके बीच में डिस्टेंस है 0.5 मीटर। आपने लॉ ऑफ ग्रेविटेशन पढ़ा हुआ है, किस तरह दो बॉडीज़ के बीच में फोर्स ऑफ ग्रेविटेशन एग्जिस्ट करती है, उसका एक फॉर्मूला भी है, वो भी हमें पता है। तो हम उसी तरह से स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले आप लिखेंगे mass of first sphere M one is equals to 1000 K G. फिर आप mass of second sphere which is also M two is equals to 1000 K G. फिर आप उसके बाद इनके बीच में जो डिस्टेंस है वो लिखेंगे, इट्स 0.5 मीटर। उसके बाद आपको पता है ग्रेविटेशनल कांस्टेंट की एक वैल्यू है 6.673 into ten raise to power minus eleven newton metre square पर के जी स्क्वायर, ये आप लिखेंगे। अब आपको रिक्वायर्ड में उन्होंने पहली लाइन में ही बता दिया है कि फाइंड द ग्रेविटेशनल फोर्स, तो आपने ग्रेविटेशनल फोर्स फाइंड करनी है, उसको हमने एफ से डिनोट किया, वो रिक्वायर्ड है। सोल्यूशन हम स्टार्ट करेंगे बिल्कुल उसी तरह एज we know that, आपको पता है कि ये लॉ ऑफ ग्रेविटेशन है कि F is equals to G M one M two over D square. इसमें आपको पता है जी ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है, M one M two masses हैं और डी उनका डिस्टेंस है। जब हम ये सारी वैल्यूज पुट करते हैं, ये जो आपको स्टार का निशान नजर आ रहा है यहाँ पर, ये असल में मल्टीप्लाई को शो कर रहा है कि 6.673 into ten raise to power minus eleven multiply by thousand थाउजेंड टू टाइम्स इसलिए क्योंकि दोनों मैसेज जो हैं ये थाउजेंड किलोग्राम्स हैं। और उसके बाद हमने ये सारी वैल्यूज़ पुट की हैं, डी की हमने वैल्यू पुट की है विच इज़ पॉइंट फाइव, इनको हमने डिवाइड किया है। इस इन कैलकुलेशंस को आप खुद से करके देखें, खुद से सॉल्व करके देखें कि क्या वाकई ये आंसर आता। तो बच्चों अब जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो हमारा आंसर आता है two point six seven into ten raise to power minus four newton. ये न्यूटन इसलिए है क्योंकि हम फोर्स फाइंड कर रहे थे। तो उसके बाद आप जिस तरह पहले रिजल्ट्स लिखते थे उसी तरह रिजल्ट लिखेंगे। The required force of attraction between two spheres is two point six seven into ten raise to power minus four newton. अब इसके बाद आपने नेक्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करना है, question number five point two. It states as the gravitational force between two identical lead spheres kept at 1 meter apart is 0.006673 Newton. Find their masses. इसमें उन्होंने ये बताया हुआ है, जैसे पहले आपको बताया था कि दोनों स्फीयर्स जो थे पिछले न्यूमेरिकल में एक जैसे मैसेज के थे, यहाँ पे उन्होंने ये बताया है कि ग्रेविटेशनल फोर्स जो उन्होंने दो आइडेंटिकल लेड स्फीयर्स के बीच में, यानी कि वो जो स्फीयर्स हैं वो आइडेंटिकल हैं, इसका मतलब है कि दोनों मैसेज फिर से सेम होंगे, उनके बीच का डिस्टेंस है वन मीटर अपार्ट, यानी कि वो वन मीटर एक दूसरे से दूर है, और उन्होंने फोर्स ऑफ ग्रेविटेशन बता दिया है zero point double zero double six seven three newton. अब उन्होंने कहा है आप इसके फाइंड करें फोर्सेस। बेटा ये बिल्कुल उसी तरह न्यूमेरिकल है जिस तरह आपने पिछला सॉल्व किया। आपको पता है हर न्यूमेरिकल में कुछ चीज़ें आपको बता दी जाती हैं, कुछ चीज़ें आपने फाइंड करनी होती हैं, लेकिन यहाँ पर भी again law of gravitational force लगेगा, उसको आपने उसी तरह अप्लाई करना है। सबसे पहले हमने गिवन डाटा लिखना है। यहाँ पे हमें बता दिया उन्होंने ग्रेविटेशनल फोर्स, हमने उसकी वैल्यू लिखी है which is zero point zero zero six six seven three three newton. उसके बाद हमारे पास जो स्फीयर्स का डिस्टेंस है वो वन मीटर है। उसके बाद आप ग्रेविटेशनल कांस्टेंट लिखेंगे six point six seven three into ten raise to power minus eleven newton metre square per K G square. हर एक में आपने ग्रेविटेशनल कांस्टेंट ज़रूर लिखना है। जिस तरह ग्रेविटी के जो numericals आते थे उनमें आप ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन लिखते थे, यहाँ पे आप ग्रेविटेशनल कांस्टेंट लाजमी लिखेंगे। जो रिक्वायर्ड चीज़ है वो आपको पता है, हमारे पास यहाँ पर मैसेज हैं, दो बॉडीज़ जिनकी हमने मैसेज फाइंड करने हैं, लेकिन हमें सिर्फ हिंट ये दी गई है कि इन दोनों मैसेज ये आइडेंटिकल हैं, यानी कि ये सेम है, जितना भी एक मैस होगा उतना ही दूसरा मैस होगा। अच्छा बच्चों, इस न्यूमेरिकल में अब हम उसी तरह फोर्स ऑफ ग्रेविटेशन का फॉर्मूला यूज़ करेंगे, F is equals to G M one M two over D square. M one और एम टू आपको मैंने बताया था आइडेंटिकल हैं, यानी कि सेम है, तो उनको हम जनरली एम से भी डिनोट कर सकते हैं। M one is equals to M two, let's say it is equals to M. हम एम का स्क्वायर लें या उसको कहें कि दो मैसेज जो सेम है एम वन एम टू, वो एक ही बात है। तो हम क्या करेंगे, अपनी आसानी के लिए यहाँ पे एम स्क्वायर ओवर डी कर देंगे। अच्छा, चूँकि हमें फाइंड ही एम स्क्वायर या हमने मैसेज ऑफ बोथ स्फीयर्स या आइडेंटिकल लेड बॉल्स का लेना है। तो हम क्या कर रहे हैं, एम स्क्वायर्स को हम एक तरफ साइड पे कर दिया इक्वेशन में। अब आप दूसरी तरफ पे देखें तो it's F multiply D square over G. बेटा मैं दोबारा से बता दूं, ये स्टार का साइन यहाँ पे मल्टीप्लाई को शो कर रहा है, तो F multiply D square over G. अब हम क्या कर सकते हैं कि हम एम स्क्वायर को ख़त्म करने के लिए, क्योंकि हमें तो एम एक फाइंड करना है, हम ये कर सकते हैं कि एम स्क्वायर का हम एक स्क्वायर रूट ले लें। हमने दोनों तरफ जब स्क्वायर रूट ले लिया तो हमने उसके बाद इसकी वैल्यूज़ पुट करनी है। वैल्यूज़ सारी आपके पास गिवन है, आप इनको सॉल्व करेंगे तो आंसर आता है ten raise to power four, ten raise to power eight. अब हमने क्या किया, हमने चूँकि स्क्वायर ख़त्म करना है ना, तो हम क्या करेंगे कि फोर एट की जगह हमने पावर्स को फोर मल्टीप्लाई टू यानी कि फोर उसका होल स्क्वायर ले लिया, ताकि स्क्वायर रूट और ये जो स्क्वायर है ये ख़त्म हो जाए। इससे हमारा आंसर आ गया है ten raise to power four. तो टेन रेज टू पावर फोर को साइंटिफिक नोटेशन में जब आप ओपन करते हैं तो आपको पता है तो it's M is equals to ten thousand K G. तो सिंस हमने पहले ही कहा था कि एम वन और एम टू आपस में बराबर हैं, तो हम ये कह सकते हैं कि एम वन भी टेन थाउजेंड के जी है और एम टू भी टेन थाउजेंड के जी है। इसको आप फिर से समझ लें, ten raise to power eight आया था, हमने उसकी पावर को स्प्लिट किया फोर इंटू टू में ताकि हमारा आंसर जो है स्क्वायर रूट ख़त्म हो सके। उसके बाद आपने इसी तरह रिजल्ट लिख लेना है कि each sphere has mass ten thousand K G. I hope इस मैस इस न्यूमेरिकल में भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं हुई होगी। इट्स वेरी इजी न्यूमेरिकल, सिर्फ इसकी कैलकुलेशंस आपने करके ज़रूर देखनी है ताकि आपको समझ आए कि आपने इसको सॉल्व कैसे करना है।